नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अरविंद केजरीवाल को बड़ा झटका लगा है। अरविंद केजरीवाल के अधिकारों पर कैंची चल गई है। Lok Sabha के बाद Rajya Sabha में भी दिल्ली सेवा बिल को पास कर दिया गया। दो बजे से इस पे बहस चल रही थी, लंबी चर्चा चली और आखिरकार केजरीवाल को बड़ा झटका लगा है। दिल्ली सेवा बिल Rajya Sabha में भी पास हो गया है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कितना बड़ा झटका ये अरविंद केजरीवाल के लिए?
भाई अरविंद केजरीवाल ने तो कहा था कि ये सेमीफाइनल है 2024 के चुनाव से पहले, तो केजरीवाल तो सेमीफाइनल हार गए। और मैं इसके बहस में क्या-क्या बातें हुई उस पर मैं आऊंगा टेक्निकल पॉइंट्स के ऊपर, लेकिन आज बहुत दुख हुआ देखकर कि आपने बिल्कुल कुर्स व्हील चेयर पे आप पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को बुला करके आपने Rajya Sabha में खड़ा कर दिया। किस तरह के पॉलिटिकल मैनेजर्स हैं ये लोग, ये congress पार्टी किस गर्त में चली गई है कि आपके पास 131 सरकार की तरफ है, आपके पास कुल संख्या 102 है। कहीं टच एंड गो का मसला होता और अगर आप मनमोहन सिंह या इस तरह के वृद्ध लोगों को आप तकलीफ देते तो बात समझ में भी आती। यहां फासला वन थर्ड वोट का है, 30 वोट के आसपास जो है आप पीछे चल रहे हैं और आपने उनको ये कष्ट दे दिया। तो आज बड़ा मखौल उड़ा है केजरीवाल के शीश महल, फीडबैक यूनिट, उसके शराब घोटाले, उसके काले कारनामे कि ये पूछा जा रहा है कि भाई सबसे ज्यादा ये केंद्र सरकार केजरीवाल के अधिकारों को खींचना चाह रही थी, क्या किस बात की जरूरत थी? टेक्निकल पॉइंट कि ये पूरा का पूरा कानून ही असंवैधानिक है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ है। शाम में करीब 4-5 बजे इस Rajya Sabha के एक सदस्य हैं जो पूर्व chief justice of India Gogoi साहब, जस्टिस गोगोई ने अपने भाषण में क्लैरिटी से सारी बातें रख दी कि ये जो बिल आया है ये ना तो संविधान के कुछ बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं, ना तो उसके खिलाफ है, ना ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ना ही ये अनएथिकल है और ना ही ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ है। उन्होंने शॉर्ट भाषण दिया, लेकिन उन्होंने साफ-साफ इस बातों को बताया कि किस तरीके से ये जो लाया गया है ये लॉजिकल भी है और ऐसा लाना चाहिए। लाना चाहिए क्यों? क्योंकि इसका एक्सप्लेनेशन amit shah ने दिया। उन्होंने कहा कि 11 बजे के आसपास सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, जिसे लोअर कोर्ट के जरिए इंप्लीमेंटेशन के लिए अलग से नोटिफिकेशन जारी होना था, लेकिन उसका भी केजरीवाल ने इंतजार नहीं किया। सोशल मीडिया अकाउंट से ट्विटर के ऊपर यह घोषणा कर रहे हैं कि सर्विस का जो कमिश्नर है उसको जो है बर्खास्त किया जा रहा है। आपने तब्दीलियां करनी शुरू कर दी किस चीज के ऊपर? ट्विटर के ऊपर। अभी फैसला को इंप्लीमेंट करने के जो तमाम कानूनी जो जरूरी चीजें हैं वो पूरी हुई नहीं और आप एक्शन में आ गए। तो भाई आम आदमी पार्टी को बताना पड़ेगा कि किस बात की हड़बड़ाहट थी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला और बाकी जो लीगल जो जो तरीका है उसको आप दरकिनार करते हुए इतनी बेचैनी क्यों थी? ये क्या बेचैनी थी कि आप रात के अंधेरे में चोरों की तरह विजिलेंस कमिश्नर के कमरे से फाइलें गायब कर रहे थे, उसको फोटोकॉपी करवा रहे थे, ये सीसीटीवी कैमरे में सब कुछ नजर आया।
जी, हालांकि अरविंद केजरीवाल ने बार-बार कहा कि नहीं, हमने भ्रष्टाचार नहीं किया, लेकिन आज amit shah के साथ-साथ तमाम बीजेपी के बड़े नेताओं ने कहा कि शीश महल घोटाला हुआ, शराब घोटाले का भी जिक्र किया और amit shah ने एक बात बार-बार कही कि ये बिल जो है वो भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए लाया गया है। तो क्या अब अरविंद केजरीवाल पे एक्शन होने वाला है?
अरविंद केजरीवाल जेल जाने वाले हैं, अब इनको कोई नहीं बचा सकता। कारण जिस तरीके से leader of the house Goyal साहब ने चैलेंज किया कि शीश महल का नाम आते और मैं तो आश्चर्यचकित हूं। ये ये जो I N D I A, ये जो विपक्षी एकता का जो एक जो स्वांग रचा जा रहा है, ये तृणमूल कांग्रेस को क्या हो गया है? ये दोनों ही लीडर अपने आप को सबसे ज्यादा ईमानदार बताते हैं, एक तो केजरीवाल और एक ममता बनर्जी, सफेद सारी हवाई चप्पल। शीश महल का नाम amit shah ने लिया और आम आदमी पार्टी वाले तो चुपचाप बैठे हुए थे, ये RaghavChadha बैठा हुआ रह गया और सबसे ज्यादा बेचैनी जो है वो तृणमूल कांग्रेस के वो डेरेक ओब्रायन को हो गया। वो चीखने चिल्लाने लग गया भाई कि शीश महल का नाम क्यों लिया जा रहा है।
हालांकि फटकार भी पड़ी है।
देखिए, इन लोगों की स्ट्रेटजी थी कि किसी तरीके से हल्ला मचा करके सारा कुछ करके, लेकिन एक चीज जो बात समझने की है, जो टेक्निकल फ्लॉ विपक्ष के पूरे आर्गुमेंट में है, वो ये कि दिल्ली को वो एक राज्य के तरीके से वो देखने की कोशिश कर रहे हैं। दिल्ली एक राज्य नहीं है, दिल्ली संविधान के कानून के आधार पे उसको गवर्न किया जाता है। ये एक केंद्र शासित राज्य में एक स्पेशल स्टेटस है और इसके ऊपर दिल्ली की जनता या दिल्ली की सरकार का अधिकार हो ही नहीं सकता, चूंकि ये नेशनल कैपिटल है। देश के तमाम राज्य और देश में रहने वाले तमाम लोग, चाहे वो कन्याकुमारी में हो, चाहे वो लेह में हो, चाहे वो गुवाहाटी में हो, चाहे वो गुजरात में हो, इन सबको दिल्ली पे उतना ही अधिकार है जितना दिल्ली में रहने वालों का है। इसलिए ये बिल तो पास होना ही था। Capital TV लगातार शुरू से इस बात को हम लोग कहते आ रहे थे कि विपक्ष के पास ना तो तर्क है और ना ही संख्या है, और इसलिए ये बिल पास हुआ है। केजरीवाल की मुसीबत बहुत मल्टीफोल्ड तरीके से जो है वो बढ़ने वाली है।
जी, बताया जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे, हालांकि काफी रात हो गया है, क्या पता कल सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, तो क्या वही रटाया रटाया चीजों को वो दोहराएंगे?
हाँ, आपने रात की बात की कि बहुत लेट भी हो गया। अब देखिए नई संसद की क्यों जरूरत है वो आज मालूम चल गया। सारा सिस्टम जो है वहां का फेल हो चुका है। Rajya Sabha में सांसद ऐसे बैठे हुए हैं जैसे लग रहा है कि कोई आ, पुराने जमाने में जिस तरह से बस में लोगों को बिठाया जाता था उस तरीके से वहां सांसद बैठे हुए थे और मशीन काम नहीं कर रहा। वो तो thank God कि एसी काम कर रहा, अगर एसी काम नहीं कर रहा होता तो दो चार यहाँ से सीधे हॉस्पिटल जाते। इसलिए नए बिल्डिंग की आवश्यकता आज के इस पूरे दृश्य से मिला है। देर है लेकिन अंधेर नहीं है। दिल्ली में भ्रष्टाचार मुक्त एक सरकार और भ्रष्टाचार से लड़ने वाले ब्यूरोक्रेट्स जो अब तक, चाहे वो ईडी हो, सीबीआई हो, विजिलेंस डिपार्टमेंट हो, इन सब के साथ जो कोऑपरेट कर रहे थे, और क्योंकि आप बात समझिए, बड़ा ही विचित्र सिचुएशन है ये, ये कहने में खराब लगता है लेकिन फिर भी कहना पड़ेगा कि अरविंद केजरीवाल, उसने एक मॉडल तैयार किया है कि चोरी करो लेकिन किसी को भनक नहीं लगने दो। भनक लगता कैसे है किसी भी डेमोक्रेसी में? सरकार के खिलाफ मीडिया स्टोरी करती है। मीडिया वालों को तुमने पैसे दे दे करके इतना कोच दिया है कि वो लोग उसमें इतना ज्यादा मग्न है। दिल्ली से अभी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से लताड़ पड़ी एड्स एडवर्टीजमेंट को लेकर के, तो इसने एलबाई निकाल लिया, पंजाब का एड चल रहा है। भाई पंजाब में एड चलाना है, पंजाब के लोकल चैनल को दो, लोकल अखबार को दो, जितना मन है उतना दो। तुम्हारा चैनल का जो रीच जो है वो तमिलनाडु में, तमिलनाडु में दिखा करके सब वो क्या हासिल करना चाह रहे। तो खैर ये अलग सिस्टम है। तो अब मीडिया ने जिन भ्रष्टाचारों को नहीं दिखाया वो एक टाइम्स नाउ ने शीश महल को दिखाया, बाकी सब तो अपने आप इन लोगों के बीच से निकला है। तो अब कई सारे भेद, कई सारे राज, कई सारे दस्तावेज पब्लिक डोमेन में आएंगे। केजरीवाल का ये जो भोलापन है कि मैं कट्टर ईमानदार हूं, मैं सत्य हरिश्चंद्र का रिश्तेदार हूं, मैं भगत सिंह की औलाद हूं, ये ड्रामा अब बहुत जल्द ये बंद होने वाला है।
जी, एक मेरा आखिरी सवाल आपसे है, जब ये बिल को लेकर चर्चा हो रही थी तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन की स्थिति में congress पार्टी थी और आज सबसे ज्यादा खुलकर किसी ने विरोध किया है तो congress पार्टी ने किया, जैसा कि आपने बताया कि मनमोहन सिंह भी नजर आए। अब तो ये बिल फेल हो चुका है, बिल पास हो चुका है, अब आगे क्या क्या केजरीवाल विपक्षी गठबंधन से अलग होंगे?
देखिए, Kejriwal is a very shrewd politician. वो किसी भी कीमत पे rahul gandhi को अपना लीडर नहीं मानेगा, ये पहले दिन से तय है।
उसका काम निकल गया। दो दिन के अंदर में आप देखेंगे कि ये congress के खिलाफ ही बवाल चालू चालू कर देगा, क्योंकि वो पिछली बार भी गठबंधन की बात चल रही थी। वो ये कहता है कि भाई यहाँ पे हम मजबूत है, विपक्षी एकता चाहिए, तो सातों के सातों सीट दिल्ली में आम आदमी पार्टी लड़े, congress पार्टी स्टेपनी बनकर के पीछे से समर्थन दे। पंजाब के अंदर में भी congress पार्टी अगर साथ में रहना चाहती है तो तेरह में से कम से कम दस सीटें हमें मिले, तब जाकर के ये गठबंधन पॉसिबल है, अदरवाइज ये गठबंधन पॉसिबल नहीं होगा। congress पार्टी आदर टूटेगी, congress पार्टी आदर रिजेक्ट करेगी, congress पार्टी आदर इस प्रेशर के अंदर सकम करेगी, ये तो वो जाने, लेकिन केजरीवाल अपने दिमाग से क्लियर है, वो किसी भी कीमत पे rahul gandhi को प्रधानमंत्री के पद पे नहीं देखना चाहता।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो आज अरविंद केजरीवाल को बड़ा झटका लगा। दोपहर के दो बजे दिल्ली सेवा बिल को Rajya Sabha के अंदर पेश किया गया था। उसके बाद से लगातार चर्चा चली, जमकर बहसबाजी भी हुई, नारेबाजी भी हुई। उसके बाद आखिरकार voting की जब बारी आई तो पर्ची से voting कराई गई। उसके बाद इस बिल को पास कर दिया गया, जो अरविंद केजरीवाल के लिए बहुत बड़ा झटका है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.